सभी सम्मान्य जनप्रतिनिधिगण और पार्टी के पदाधिकारी बंधुओं, सबसे पहले मैं अमर शहीद श्रद्धेय रामकुंवार जी गुर्जर साहब को मेरी ओर से और आप सबकी ओर से भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहूँगा। और उसके बाद मैं खेतड़ी की जनता का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार प्रकट करना चाहूँगा, जिन्होंने अमर शहीद श्रद्धेय रामकुंवार जी गुर्जर द्वारा आज से छप्पन साल पहले इस क्षेत्र की अराजकता और अपराध के खिलाफ सुरक्षा दल के नाम से युवाओं का जो संगठन बनाया और बावन साल पहले अन्याय और अत्याचार के खिलाफ लड़ते लड़ते उन्हें शहादत देनी पड़ी और भाई धर्मपाल गुर्जर भी पिछले 20 साल से संघर्ष करते रहे। अब की बार आप सबका आशीर्वाद मिला और छप्पन साल पुराने उस पौधे को आपने फलों से लाद दिया। उस सब के लिए मैं खेतड़ी के सभी आदरणीय मतदाताओं का हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद और आभार प्रकट करना चाहूँगा। कभी-कभी सोचते हैं कि छप्पन साल पहले जब सुरक्षा दल की स्थापना का विचार सरदे अमर शहीद रामकुंवार जी के दिलो दिमाग में आया होगा, उस समय क्षेत्र में किस प्रकार की परिस्थितियां रही होंगी और उन परिस्थितियों से लड़ते लड़ते बावन साल पहले उस संघर्ष में उन्हें अपने प्राणों की आहुति देकर शहादत देनी पड़ी। और उसका आभास मुझे आज से लगभग 35 साल पहले जब मैं खेतड़ी, सिंगाना, हरडिया घूमकर शाम को दलेलपुरा आया, दलेलपुरा में कुछ परिचित मिल गए, चाय पानी के लिए रोक लिया। चाय पीते पीते बातचीत करते करते सूर्यास्त हो गया, अंधेरा छा गया। उठकर चलने लगे तो जो 20-25 लोग मेरे पास बैठे थे उन्होंने कहा अब हम आपको आगे नहीं जाने दे सकते। मैंने कहा ऐसी क्या परिस्थितियां हैं? उन्होंने कहा आज भी अंधेरा होने के बाद जब तक हम 15-20 आदमी नहीं हो, हमारे घर में अगर कोई बीमार भी हो जाए तो हम उसको अस्पताल तक नहीं ले जा सकते। आज भी ऐसी परिस्थितियां हैं। और वास्तव में मैं जिद करके वहां से अपनी गाड़ी लेकर निकला। नीम का थाना के रास्ते में मुझे एक भी व्यक्ति, एक भी साधन नहीं मिला। और उस दिन मुझे एहसास हुआ कि छप्पन साल पहले किस प्रकार की परिस्थितियां रही होंगी। इसलिए मैं उपस्थित उन बुजुर्गों से जो छप्पन साल पहले स्थापित सुरक्षा दल में सरदे अमर शहीद रामकुंवार जी गुर्जर के साथ कंधा से कंधा मिलाकर उस संघर्ष में भाग लिया होगा, उनसे ये अनुरोध करूंगा कि आज की युवा और किसार किशोर पीढ़ी को आज के छप्पन साल पहले की उन परिस्थितियों के बारे में अवगत कराएं और उन्हें हौसला अफजाई देकर आज भी अराजकता और अन्याय के खिलाफ संघर्ष करने के लिए अपने अनुभव के आधार पर प्रेरित करें, ताकि क्षेत्र में बढ़ रहे अन्याय और अपराध को नियंत्रित किया जाकर आम आदमी का जीवन सुखी और खुशहाल किया जा सके। ऐसे महान समाज सुधारक और समाज के लिए लड़ने वाले सरदार अमर शहीद राम कुंवर जी से को हम सच्ची श्रद्धांजलि तभी दे पाएंगे जब हम सब मिलकर ये संकल्प लें कि जिस प्रकार उन्होंने अराजकता और अन्याय के खिलाफ संघर्ष करने का जज्बा दिखाया था, हम सब मिलकर आज भी उस अन्याय और अत्याचार के खिलाफ संघर्ष करते हुए नीम का थाना जो नया जिला बना है उसे इस अन्याय और अपराध से मुक्त करवाकर आम आदमी को सुख का जीवन जीने का अवसर प्रदान करने में अपना जो कुछ बन पड़े वो योगदान देने में किसी प्रकार की कोर कसर नहीं छोड़ें। साथ ही मैं ये भी निवेदन करना चाहूँगा कि शहादत देना बहुत जज्बे का काम होता है। आजकल बहुत से लोग अंगुली कटाकर भी अपने आप को शहादत का दर्जा दे लेते हैं। ऐसे लोगों से सावधान रहते हुए अन्याय और अत्याचार के खिलाफ संघर्ष लेने का संकल्प लेकर ही हम यहाँ से जाएं। यही हमारी सरदार अमर शहीद राम कुंवर जी और उनके साथियों के जज्बे को सही रूप से श्रद्धांजलि दे पाएंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ कि हम निश्चित रूप से अन्याय और अत्याचार के खिलाफ संघर्ष करने में किसी प्रकार का कोताही नहीं बरतेंगे। और आपने 20 साल के संघर्ष के बाद भाई धर्मपाल गुर्जर को आशीर्वाद देकर जो राजस्थान विधानसभा में भेजा है, ये आपका आशीर्वाद जो छप्पन साल की मेहनत के बाद मिला है, यह आने वाले भविष्य में भी लगातार आपका आशीर्वाद उनको मिलता रहे और वो आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर सरदार स्वर्गीय राम कुंवर जी के अधूरे सपनों को पूरा करने में आपके सहयोग से सफलता प्राप्त करें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ सभी को कोटि-कोटि नमस्कार, प्रणाम, राम राम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।